हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि video resume क्या होता है, कैसे बनाते हैं और video resume बनाने के लिए कौन-कौन सा टूल यूज करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं video resume क्या होता है। तो जैसे कोई भी कंपनी का जो प्लेसमेंट में अगर आप जाते हो तो उसमें आप Resume देते हो। तो अब का जमाना जो है वो बदल गया है। ठीक है, अब हम लोग video resume देते हैं, वो Resume भी देते हैं लेकिन उसके साथ video resume भी देते हैं। ठीक है, तो video resume जो हम लोग का होता है वो एक Resume जैसे ही होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, हम लोग वीडियो जो है उसको रिकॉर्ड करके देते हैं। जो भी हम लोग का पेपर में लिखा हुआ होता, होता है, जैसे सिंपल Resume में अगर आप देखोगे तो जो भी पेपर में लिखा हुआ रहता है उसको हम लोग वीडियो में रिकॉर्ड करके देते हैं कैमरा में, जैसे कि मैं अभी कैमरा के सामने आपसे बात कर रहा हूँ। ठीक है, तो ऐसे रिकॉर्ड करके देते हैं। तो ये चैनल जो है हम लोग का, उसमें इंजीनियरिंग से रिलेटेड कंटेंट आता है। तो प्लेसमेंट भी हम लोग का इंजीनियरिंग का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और प्लेसमेंट में हम लोग को video resume देना पड़ता है, कई बार कई बार नहीं देना पड़ता है। ठीक है, तो कई बार हम लोग का जो सिंपल Resume बनाते हैं उससे काम चल जाता है। तो वो Resume कैसे बनाते हैं और अट्रैक्टिव Resume कैसे बनाते हैं वो वाला, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे video resume कैसे बनाते हैं और बहुत ही सारा टूल्स होता है जिससे आपका काम बहुत ही आसान हो जाता है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको जो है वो याद नहीं करना पड़ेगा कुछ भी। ठीक है, आप कैमरा में देख के कॉन्फिडेंट के साथ बोल सकते हो कुछ भी। ठीक है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, बहुत ही अच्छे अच्छे टूल्स मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, अ, मतलब, अ, इनिशियल से लेके फाइनल तक कैसे बनाते हैं, एडिटिंग वगैरह सब किससे करते हैं, सब कुछ बताने वाला हूं इस वीडियो में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। Let's begin. I am Mohammad Iqbal and you are watching Tech Iqbal.
Work so hard, sometimes forgetting about our hearts. What are we chasing for? I know the world is tough, but all we need to show is love. Everything will be fine.
तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेकिन अगर आपने सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन नहीं ऑन किया है तो जल्दी से जल्दी ऑन कर ले, क्योंकि इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाला Resume कैसे बनाते हैं और वो भी एकदम अट्रैक्टिव Resume कैसे आप बना सकते हो। ठीक है, तो हम लोग चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग को क्या चाहिए होता है, तो सबसे पहले हम लोग को चाहिए होता है सेटअप। ठीक है, तो सेटअप में हम लोग सबसे पहले देखेंगे, सबसे पहले हम लोग को कैमरा चाहिए होता है और ट्राइपॉड चाहिए होता है। ठीक है, कैमरा जरूरी नहीं है आप एकदम 20 से 30 हजार वाला कैमरा यूज करोगे, आप सिंपल मोबाइल का कैमरा भी यूज कर सकते हो। ठीक है, और मोबाइल का कैमरा जब आप यूज करोगे तो आप सेल्फी कैमरा यूज करोगे, बैक कैमरा को यूज नहीं करोगे। प्लस ट्राइपॉड, ट्राइपॉड आपको मार्केट में 300 से 400 रुपए में आपको जो है ट्राइपॉड मिल जाएगा इजीली। तो अगर आपके पास ट्राइपॉड नहीं है तो घर में बहुत सारे बुक्स होते हैं या टेबल्स होते हैं, ठीक है, तो आप उस पर अपना मोबाइल फोन को सेट कर सकते हो और सेट करके आप अपना वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। आपको मोबाइल किस लेवल पे सेट करना है, तो आपका जो आई होता है उस आई के लेवल पे आपका जो मोबाइल है, आपका जो मोबाइल का कैमरा है वो सेट होना चाहिए, जैसे मैं अभी आपको मैं दिख रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे जो अगर आप सेट करते हो तो ये दिखने में थोड़ा सा ज्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। अब आता है लाइट की तरफ। लाइट थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए क्योंकि आपका जो वीडियो है उसका क्वालिटी इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो लाइट कौन सा आप यूज करोगे, तो लाइट अलग से खरीदने की जरूरत नहीं है। आपके घर में ट्यूबलाइट होता है और आजकल जो ट्यूबलाइट आता है उसमें स्क्रू नहीं रहता है, ठीक है। तो आप एक काम करना, वो ट्यूबलाइट को अपने रूम में ले आना जिस रूम में भी आप वीडियो शूट कर रहे हो, ठीक है। आपके पास दो ट्यूबलाइट है तो अच्छी बात है, एक ट्यूबलाइट है तो भी काम चल जाएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। और ट्यूबलाइट जैसे आप लेके आओगे तो बहुत लोग गलती करते हैं कि अपने आ, मतलब जैसे कैमरा आप यहाँ पे रखे हो आई के लेवल पे, तो ट्यूबलाइट जो होता है उसको भी आई के लेवल पे रखते हैं। तो ट्यूबलाइट को आई के लेवल पे नहीं रखना है। तो ट्यूबलाइट आपको कहाँ रखना है, ट्यूबलाइट या जो भी लाइट है आपको कहाँ रखना है, आपका जो सर है उसके ऊपर रहेगा ट्यूबलाइट। एटलीस्ट दो फीट ऊपर रखो ट्यूबलाइट, जिससे आपका जो लाइट है वो और ज्यादा अच्छा आएगा। अगर आप अपने लेवल पे रखोगे तो उतना ज्यादा अच्छा लाइट आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप जो ट्यूबलाइट रखो या लाइट जो आप लगा रहे हो वो आपके सर के कम से कम दो फीट ऊपर हो। आपको ट्यूबलाइट कहाँ लगाना है, एक राइट साइड में लगा लो, एक लेफ्ट साइड में लगा लो। अगर आपके पास एक और है तो एक सामने लगा लो, ठीक है, इतना बहुत होता है। अगर आपके पास सिर्फ एक ही ट्यूबलाइट है तो आप सिर्फ सामने लगा लो, लेकिन सामने भी लगाना है एकदम आई लेवल पे नहीं, आपको मैंने बता दिया सर के दो फुट ऊपर रहेगा, ठीक है। ट्यूबलाइट एटलीस्ट दो फुट ऊपर रहेगा, नहीं तो आप ज्यादा ऊपर भी कर सकते हो। अब उतना ज्यादा ऊपर भी नहीं कर देना कि लाइट आपको आए ही ना। तो समझ गए आप लाइट को कैसे सेटअप करना है। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अब हम लोग को माइक चाहिए, तो माइक चाहिए, बहुत सारे लोगों के पास माइक नहीं रहता है। मैं, मैं बोया का माइक यूज करता हूँ, बहुत ही अच्छा माइक है। आप चाहो तो ईयरफोन का माइक यूज कर सकते हो, लेकिन उससे क्या होगा कि आपका जो कैमरा है वो बहुत ही सामने आ जाएगा, तो वो दिखने में थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। अगर आपके पास माइक नहीं है, बोया का माइक नहीं है या कोई ऐसा माइक नहीं है जिसका जो वायर है वो लंबा हो, ठीक है, तो आप एक काम कर सकते हो, आप सिंपली ऐसे ही रिकॉर्ड कर लो बिना माइक का, और आप एक सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हो यहाँ पे, जो बहुत ही कमाल का सॉफ्टवेयर है और बहुत ही इजी टू यूज है, ठीक है। तो माइक यूज, अगर आप माइक यूज नहीं कर रहे तो उस सॉफ्टवेयर से आप बैकग्राउंड नॉइस को हटा सकते हो, ठीक है। और जो एको होता है वो भी आप उस सॉफ्टवेयर से हटा सकते हो, ठीक है। वैसे तो ध्यान ये रखना कि अगर आप माइक यूज ना कर रहे हो तो ज्यादा नॉइज वाला प्लेस ना हो, आप किसी शांत से रूम में हो, या आप वीडियो जो है वो रात को शूट करना, क्योंकि रात को सब सोए रहते हैं। तो फिर भी मान लेते हैं अगर आपके जो वीडियोस है उसमें नॉइज आ गया तो उसको आप रिमूव कैसे करोगे और इको को कैसे रिमूव करोगे, ठीक है। तो ये दो मिनट का सिर्फ काम है, इसके लिए आप सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हो Audacity. आपको यहाँ स्क्रीन पे दिख रहा होगा Audacity नाम का एक सॉफ्टवेयर आता है, उस सॉफ्टवेयर से आप इजिली नॉइज को रिमूव कर सकते हो, इको को कम कर सकते हो, आप अपने वॉइस पे काम कर सकते हो, ठीक है।
ठीक है, तो ये हो गया हम लोग का सेटअप का बात कि मतलब आप सेटअप कैसे रखोगे। ठीक है, अब हो गया हम लोग का सेटअप, सब कुछ तैयार है, लाइट तैयार है, कैमरा तैयार है, ट्राइपॉड तैयार है, ठीक है, और माइक भी तैयार है। ठीक है, तो अब हम लोग कंटेंट देखते हैं कि हम लोग को बोलना क्या क्या है। यहाँ पे आप देख रहे होगे मैंने सिंपली कंटेंट नहीं लिखा है, ठीक है, मैंने यहाँ पे लिखा कंटेंट स्टोरी। ठीक है, तो आप जब भी बोलोगे तो आप एक स्टोरी की तरह बोलोगे, मतलब ऐसा नहीं कि my name is Iqbal, I read in this college, I have done this, I have done this, ऐसे नहीं बोलना है। ठीक है, आपको एक स्टोरी फ्रेम करना है। ठीक है, आप बोलोगे तो डायरेक्टली कैमरा में नहीं बोलोगे, आप उसको पहले लिख लोगे। ठीक है, कहीं पे आप लिख के उसको रख लोगे कि आपको बोलना क्या क्या है, मतलब आपके बोलने से, कैमरा में बोलने से पहले आपका लिखा हुआ होना चाहिए। ठीक है, तो आप वो लिख लोगे और एक स्टोरी की तरह रहेगा। ठीक है, जैसे आपने कॉलेज में आया तो कॉलेज में आकर के क्या क्या किया, आपने फर्स्ट ईयर में क्या किया, आपने सेकेंड ईयर में क्या किया, कौन कौन सा स्किल सीखा आपने, फिर कौन कौन सा प्रोजेक्ट में आपने पार्टिसिपेट किया, फिर कौन कौन सा प्रोजेक्ट आपने बनाया, माइनर प्रोजेक्ट कौन सा बनाया, मेजर प्रोजेक्ट कौन सा बनाया, आप क्या क्या जानते हो, कोई कोई ट्रेनिंग किया या कोई इंटर्नशिप किया। ठीक है, तो आपको ये सब एक स्टोरी की तरह बताना है, ऐसे नहीं बताना है कि बस हाँ बोल देना है, मेरा काम है, हम करके खत्म कर दिए, ऐसे नहीं बोलना है, वो ज्यादा अट्रैक्टिव नहीं लगता। आपको स्टोरी टेलिंग आना चाहिए। स्टोरी टेलिंग बहुत ही पावरफुल टेक्निक होता है किसी भी पर्सन को अट्रैक्ट करने के लिए। ठीक है, इमोशन से खेलना बोलते हैं ना जिसको, वो आप करते हैं स्टोरी टेलिंग में। ठीक है, लेकिन अगर आप सिंपली ऐसे ही बोल दोगे, इंट्रोडक्शन दे दोगे, तो वो उतना ज्यादा अट्रैक्ट नहीं करता है। ठीक है, तो जो आप स्टोरी बताओगे, ऐसा नहीं करना है कि आपको सिर्फ स्टोरी ही बताना, उसमें कवर क्या क्या करना है। तो आप पहले इंट्रोडक्शन दोगे अपना, ठीक है, कि अपने बारे में बोलोगे कुछ, ठीक है, उसके बाद फिर थोड़ा क्वालिफिकेशन के बारे में बोलोगे, उसके बाद अपने स्किल्स के बारे में बोलोगे, उसके बाद प्रोजेक्ट के बारे में बोलोगे, क्या क्या प्रोजेक्ट आपने बनाया, और अचीवमेंट के बारे में बोलोगे। ठीक है, ये सब आपका जो पॉइंट्स है वो इंक्लूडेड होना चाहिए। ठीक है, आप ये सारे पॉइंट्स को फ्रेम कर लोगे और एक स्टोरी में कन्वर्ट कर लोगे, और उस स्टोरी को कन्वर्ट करके फिर आप कैमरा में जाओगे। तो क्या ये जो आप लिखोगे वो आपको याद करना पड़ेगा? इतना लंबा जो आप लिखोगे एक पैराग्राफ या एक पेज को जो लिखोगे, कम से कम एक पेज का तो होगा ही, तो क्या आपको वो याद करना पड़ेगा? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल याद करने की जरूरत नहीं है। जब हमारे प्राइम मिनिस्टर जी जो है वो याद नहीं करते हैं, वो Teleprompter नाम का एक डिवाइस आता है, वो देख करके बोलते हैं। ठीक है, आपने कई बार सुना भी होगा। तो देखो मोदी जी यहाँ देख रहे हैं Teleprompter में। ठीक है, तो ये होता है कि जैसे मुझे कुछ नहीं आता है, ठीक है, मुझे देख के बोलना है, तो यहाँ पे Teleprompter रहता है, मैं देख करके बोल सकता हूँ। ठीक है, अब ऐसा नहीं होता है कि प्रैक्टिस नहीं करना होता है, ऐसा नहीं है कि मोदी जी आए Teleprompter रखा हुआ है, आए एकदम बोलना शुरू हो गए, ठीक है, ऐसा नहीं होता। कम से कम वो वो स्पीच जो रहता है वो एक दो बार पढ़ा हुआ रहता है, तभी आप फ्लुएंटली बोल सकते हो किसी के भी सामने, ठीक है। तो जब मोदी जी कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते हो? आप तो एक इंजीनियर हो, टेक्नोलॉजी के बादशाह, ठीक है। तो चलते हैं, आपको बताते हैं हम एक टूल तो जिससे आप इजीली ये काम कर सकते हो और आपको ये डिवाइस की जरूरत भी नहीं है, सिर्फ आपके मोबाइल फोन से हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको एक ऐप इंस्टॉल करना है एंड्रॉयड मोबाइल फोन में जिसका नाम है एलिगेंट Teleprompter, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जो भी टूल्स बता रहा हूं सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाकर के डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो नाम है एलिगेंट Teleprompter, इसको आप डाउनलोड कर लेना। जैसे आप डाउनलोड करोगे तो आपके मोबाइल फोन में ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह का दिखेगा और यहाँ पे आप लिख लेना, आप जो भी जो भी बोलना है, जो भी कैमरा के सामने बोलना है वो आप लिख लेना, ठीक है। तो लिख लोगे तो यहाँ पे ये आ जाएगा, ठीक है। ये खुद ब खुद स्क्रॉल होते रहेगा, ठीक है, और आपका कैमरा ऑन रहेगा। और ये वाला जो यहाँ पे दिख रहा है ना, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये वाला जो दिख रहा है, इस पे आप जैसे क्लिक करोगे ये जो है आपके स्क्रीन में फ्लोट करने लगेगा, ठीक है। जब ये फ्लोट करने लगेगा तो आप कुछ भी ओपन कर सकते हो। आप जाना अपने कैमरा को ओपन करना, कैमरा को ओपन करना, सेट कर देना, आपको यहाँ पे जो है ये आपको जो स्क्रीन है वो यहाँ पे दिखेगा, ठीक है, वो आपको यहाँ पे दिखेगा। और जैसे आप इसको स्टार्ट कर दोगे, यहाँ पे प्ले का बटन होता है, ठीक है, आप जैसे इसको स्टार्ट कर दोगे ये धीरे धीरे स्क्रॉल होते रहेगा, ठीक है। तो इसको अगर आप इंस्टॉल कर लोगे तो आप कैमरा में देख के पढ़ सकते हो। मतलब अगर आप कहीं कॉपी रखते हो या कहीं और कुछ रखते हो तो उसके लिए अगर आप इधर देख के बोलते हो तो वो पता चलता है, ठीक है। ये एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट नहीं करता है। लेकिन अगर आप मोबाइल के कैमरा में देख के बोलोगे, क्योंकि जो ये वाला जो स्क्रीन है, ये जो स्क्रीन आपको दिख रहा है वो तो मोबाइल के स्क्रीन पे ही होगा, और आपको बोलना कहाँ है देख करके, कैमरा किधर है, वो मोबाइल की तरफ ही है, तो आप इधर देख करके बोलोगे तो ये स्क्रॉल होते रहेगा और आप देख करके इजीली बोल सकते हो, ठीक है। तो इससे आप अपना जो video resume है वो आप इजीली बना सकते हो और आपको कुछ याद करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब यहां तक तो हम लोग का हो गया। उसके बाद हम लोग चलते हैं, यहाँ पे हम लोग ने वीडियो तो बना लिया, ठीक है। पहले से पहले स्टेप में हम लोग ने देखा सेटअप कर लिया, दूसरे स्टेप में, में हम लोग ने देखा कि वीडियो शूट कर लिया, ठीक है, वीडियो बना लिया कि वीडियो में क्या क्या बोलना है, कैसे कंटेंट बोलना है, ठीक है, वीडियो बना लिया, वीडियो रिकॉर्ड हो गया, ठीक है। अब वीडियो रिकॉर्ड होने के बाद आपको वीडियो एडिट करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने जो वीडियो बनाया है वो एकदम परफेक्ट हो, ठीक है। हो सकता है बीच में कोई डिस्टर्बेंस हुआ हो, या इनिशियली में कोई डिस्टर्बेंस हुआ हो, या इनिशियली में आप कैमरा ऑन करते हो तो उसका वीडियो जो आ, आ जाता है वो सब एडिट करना पड़ेगा, या जो वीडियो के लास्ट में आप कैमरा बंद करते हो वो वीडियो एडिट करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो वीडियो एडिट करने के लिए कोई ना कोई टूल्स तो चाहिए होगा ना।
तो मैं आपके लिए सब टूल्स ढूंढ के रखा हूं, सारा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको, ठीक है। तो वीडियो एडिटिंग के लिए आप यूज कर सकते हो मोबाइल में My Movie, ठीक है, My Movie आप इंस्टॉल कर सकते हो, ये फ्री है, ठीक है। और भी बहुत सारा ऐप है जैसे काइन मास्टर, जो कि बहुत ही अच्छा ऐप है, लेकिन उसमें वाटर मार्क आ जाएगा, ठीक है। और उसका अगर वाटर मार्क आप हटाना चाहते हो तो उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो इतना सा काम के लिए पे करने की कोई जरूरत नहीं है, आपका ये जो ऐप है इसमें आपका इजीली हो जाएगा, ठीक है। तो इस ऐप से आप वीडियो इजीली एडिट कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है एडिट करना, ठीक है। नहीं अगर आप इस ऐप को यूज करना चाह रहे हो तो आप Inshot यूज कर सकते हो, ठीक है। इसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ये भी बहुत ही इजी है यूज करना, ठीक है। ये दोनों जो ऐप है वो आपका फ्री है, ठीक है, इसमें वाटर मार्क नहीं आता है। और सब जो ऐप है इससे अच्छा अच्छा भी ऐप है, लेकिन उसमें वाटर मार्क आता है, आपको वाटर मार्क हटाने के लिए पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है। लेकिन ये फ्री ऐप है और आपका सारा काम हो जाएगा, ठीक है, आपको पे करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। या फिर आप लैपटॉप से वीडियो एडिट करना चाहते हो तो, तो आप Shotcut यूज कर सकते हो, ठीक है। प्रीमियर प्रो यूज कर सकते हो अगर आपके पास लाइसेंस है उसका तो, नहीं तो मैं तो बोलूंगा प्रीमियर प्रो अगर यूज मत करो, वो क्रैक वर्जन बिल्कुल ही मत यूज करो, ठीक है। मैं हमेशा वीडियो Shotcut से एडिट करता हूं और आज तक वीडियो मैं Shotcut से ही एडिट कर रहा हूं, ठीक है। मेरे यूट्यूब के जितने वीडियो सबको Shotcut से एडिट करता हूं। हाँ, जब पैसा आएगा तो मैं लूंगा प्रीमियर प्रो, कोई बात नहीं, ठीक है। तो अभी आप Shotcut से कर सकते हो एडिट, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इजीली एडिट हो जाएगा। इस पे सारा का सारा काम होता है, ठीक है। मैं अपना जो वीडियो होता है वो Shotcut में ही एडिट करता हूँ, ठीक है। तो आपने सेटअप भी कर लिया, आपने वीडियो शूट भी कर लिया और आपने वीडियो एडिट भी कर लिया, तो अब आपका जो video resume है वो हो जाता है रेडी और आप किसी भी कंपनी में वो video resume भेज सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन आइकन को ऑन करना बिल्कुल ना भूलें। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग, अ, जो सिंपल resume हम लोग बनाते हैं वो देखेंगे, वो कैसे बनाते हैं, क्या-क्या उसमें इंक्लूड करना रहता है और सबसे अच्छा टेम्पलेट कौन सा टेम्पलेट होता है, ठीक है। वैसे तो बहुत सारा टेम्पलेट होता है, लेकिन सबसे अच्छा और अट्रैक्टिव टेम्पलेट जो होता है वो कौन सा होता है, वो सब देखने वाले हैं। तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना यार, क्योंकि बहुत ही मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, ठीक है। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो। और जैसे मैंने छोटा-छोटा जो टूल्स बताया इस वीडियो में, वैसा छोटा-छोटा टूल्स मैं, अ, शॉर्ट्स वीडियो बना करके इंस्टाग्राम पे डालते रहता हूँ, ठीक है। तो आप मुझे वहां फॉलो कर सकते हो। और अगर आपका कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, या फिर आप मुझसे चैनल ज्वाइन करके आप कोई भी क्वेरी मुझसे पूछ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अगर आपका क्वेरी मैसेज में सॉल्व हो गया तो मैं आपका क्वेरी मैसेज में सॉल्व कर दूंगा, लेकिन अगर आपका क्वेरी मैसेज में सॉल्व नहीं हुआ तो मैं उसके लिए जूम मीटिंग ऑर्गेनाइज करूंगा और आपके क्वेरी को समझूंगा और आपके क्वेरी को सॉल्व करूंगा। तो आज के लिए रखते हैं इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो चलते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।